हेलो प्यारे बच्चों, आज हम आपके सामने लेके आए हैं next tense, present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense जैसा कि नाम से ही क्लियर है, इसे प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं। प्रोग्रेसिव यानी कोई चीज प्रोग्रेस में होती है, कोई एक्शन प्रोग्रेस में होता है। कॉन्टिन्यूटी, जैसा कि कॉन्टिन्यूस यहाँ एक वर्ड है और कॉन्टिन्यूस वर्ड से आपको क्लियर हो रहा है कि कुछ काम अभी भी स्टिल प्रोग्रेस में है। ठीक है, तो अभी हम आगे बढ़ते हैं इसके साथ कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस का मीनिंग मीन्स पहले हम इस टर्म को समझते हैं, ये टर्म है क्या। The present perfect continuous is very similar in the meaning to the present perfect tense. अब देखो, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में तो कोई भी काम जो है वो परफेक्शन के साथ कंप्लीट हो चुका होता है, बट यहाँ पे ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, तो कॉन्टिन्यूअस मीन्स here कुछ एक्शंस को अभी भी कॉन्टिन्यूटी में यहाँ दिखाया जाएगा और उसके लिए प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस से बोला जाता है। तो नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ, we use the gram this grammar to talk about something that has started in the past. Means कोई एक्शन है जो पास्ट में, मीन्स कुछ समय पहले क्या हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है, बट इज स्टिल हैपनिंग, परंतु अभी भी वो क्या है, हैपनिंग, मतलब वो काम चल रहा है। ठीक है, तो इसको बोलेंगे present perfect continuous tense. But the present perfect continuous focuses more on the continuous action. मतलब ये क्या कह रहा है कि अभी भी कोई काम कॉन्टिन्यूटी से चल रहा है, उस पर ये ज्यादा फोकस करता है ये टेंस। तो द एम्फेसिस इज, एम्फेसिस होता है जोर, दबाव, प्रभाव, is on the duration of action, कि जो काम है वो कितने समय से पूरा किया जा रहा है। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। It began raining two hours ago. देखो बच्चों, यहाँ इसे बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये कह रहा है it began, began यहाँ सिंपल पास्ट टेंस है, ठीक है, second form. Raining two hours ago, दो घंटे पहले बारिश होनी शुरू हुई थी। It is still raining, still मतलब अभी भी कॉन्टिन्यूअस बारिश हो रही है। तो इन दोनों सेंटेंसेस को शो करने के लिए हम केवल एक सेंटेंस का यूज करेंगे और वो हम क्या बना देंगे, यहाँ पे ये थर्ड सेंटेंस हमने कंस्ट्रक्ट किया है इससे, it has been raining for two hours. हमें ये नहीं पता कौन से दो घंटे से बारिश हो रही है, इसलिए मैंने आपको लास्ट टेंस में सिंस और फोर का यूज सिखाया था। यहाँ हमने किसका यूज किया है, फोर का यूज किया है।
So this is the present perfect continuous tense. इसमें क्लियर है जैसा कि आपको यहाँ से has been, have been plus main verb की first form plus ING use होगा। हेल्पिंग वर्ब होंगी हैज और हैव. क्या होंगी? हैज और हैव. और मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म होगी? मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगेगा? ING to show the continuity. और मेन वर्ब से पहले और हैज हैव के बाद क्या लगेगा? बीन। ठीक है, बीन बीच में लगेगा हैज हैव के बाद, और मेन वर्ब से पहले हम किसका यूज करेंगे? बीन का। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं इसमें जो है आपका नेक्स्ट। यहाँ देखिए, अब ये क्लियर है आपके सामने बिल्कुल। यहाँ हैज और हैव हमारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं और उसके बाद हमने बीन का यूज किया है और फिर हमने देखो यहाँ हैज हैव है दोनों, तब हमने बीन का यूज किया है, चाहे हैज लगे चाहे हैव लगे, दोनों के साथ क्या लगेगा? बीन, प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगेगा? आईएनजी। अब आप बात आती है हैज किसके साथ यूज करेंगे और हैव किसके साथ यूज करेंगे। मैंने कल वाली वीडियो में भी बताया था H A S has. Has हम सिंगुलर के साथ यूज करते हैं, किसके साथ? जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होता है। और हैव किसके साथ यूज करते हैं? जब हमारा सब्जेक्ट प्लूरल होता है। ठीक है, तो हम हैव का यूज करते हैं। ये बात आपको क्लियरली अपने माइंड में रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कैसे इन सेंटेंसेस के नेगेटिव बनाते हैं? नेगेटिव, तो नेगेटिव बनाने के लिए आप सबको पता है, सभी बहुत इंटेलिजेंट हैं, सबको पता है कि क्या हम क्या यूज करते हैं, नोट का यूज करते हैं। पर अब हमने इस सेंटेंस में हैज बीन और मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी यूज किया है, तो हम नोट का यूज कहाँ करेंगे? हैज के बाद और बीन से पहले। ठीक है, हैव के बाद और बीन से पहले हम किसका यूज करेंगे? नोट का। एग्जाम्पल पढ़ते हैं। John has not been living in L A for very long. Has not को आप हैजेंट भी लिख सकते हैं और have not को आप हैवेंट भी लिख सकते हैं। तो ये एग्जाम्पल था, सिंगुलर सब्जेक्ट है जॉन यहाँ हमारा, इसलिए हमने हैज का यूज किया है। सेकंड एग्जाम्पल हमारा we have not been exercising very much recently. तो यहाँ देखो सेकंड वाले सेंटेंस में हमने हैव का यूज क्यों किया? क्योंकि हमारा जो सब्जेक्ट है वो क्या है, we they रखा है, तो वी के अकॉर्डिंग हम किसका यूज करेंगे, हैव का, और सिंगुलर के अकॉर्डिंग हम किसका यूज करेंगे, हैज का। तो क्लियर है, हैज लगेगा सिंगुलर के साथ और हैव लगेगा प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ। और एब्रीविएशन फॉर्म में हैज नोट को हैजेंट लिख सकते हैं और have note को हैवेंट लिख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम, यहाँ हम कंटिन्यू करते हैं। How do we use the present perfect continuous tense, इस टेंस को कैसे यूज करते हैं। There are basically Two uses for the present perfect continuous tense. First use क्या है? An action that has just stopped, जो अभी अभी रुका हो, और रिसेंटली स्टॉप्ड या जिसे अभी रोका गया हो। सेकेंड जो सिचुएशन होती है वहां करते हैं an action continuing up to now, कोई ऐसा कार्य शो करने के लिए, दिखाने के लिए जो अब तक क्या कर रहा हो, चल रहा हो, तो उसको दिखाने के लिए हम किसका यूज करते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का यूज करते हैं। अब बात करते हैं स्ट्रक्चर की। तो देखिए स्ट्रक्चर में हम सबसे पहले यहां बात करेंगे structure of present perfect continuous tense. अब स्ट्रक्चर क्या होता है कि हमें फॉर्मेशन कैसे करनी है कि पहले सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब को ऑक्सिलरी वर्ब भी बोलते हैं, फिर सेकंड ऑक्सिलरी वर्ब बीन आती है, फिर मेन वर्ब आती है, फिर उसका कॉम्प्लीमेंट आता है। ठीक है, तो ये हमें जो है स्ट्रक्चर दे रखा है। फर्स्ट यहाँ हम सेंटेंस को पढ़ते हैं, जैसे ये फर्स्ट वाला है हमारा, I have, I have been waiting for one hour. I have been waiting for one hour. मैं लगभग एक घंटे से क्या कर रही हूँ, इंतजार कर रही हूँ। You have been talking too much, तुम बहुत ज्यादा बातें कर रहे हो। It has not been raining, बारिश नहीं हो रही है। तो यहाँ देखो आप ना ये क्लैरिटी लेके चलो पहले तो कि सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, हम जो ऑक्सिलरी वर्ब्स की बात कर रहे हैं तो two types of auxiliary verbs हैं जिनको हेल्पिंग वर्ब्स भी बोलते हैं। एक तो हमारा हैज हैव आ गया, दूसरा हमारा बीन आ गया। बट अगर हमारे नेगेटिव सेंटेंस है तो दोनों के बीच में नोट लगेगा और बीन के बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगेगी और फिर ये हमारा ऑब्जेक्ट या कॉम्प्लीमेंट आप इसको बोल सकते हो। और यहाँ हमारे ये क्या है, सारे के सारे सब्जेक्ट हैं। इन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, आई के अकॉर्डिंग हैव का यूज किया है, यू के अकॉर्डिंग हैव का यूज किया है, it singular है हैज का यूज किया है, we plural है हैव का यूज किया है, यू के अकॉर्डिंग फिर हैव, क्योंकि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या कर रखा है, सबसे पहले helping verb, have you been seeing her, तो हैव किससे पहले, सब्जेक्ट you से पहले हैव है, फिर बीन, फिर वही मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, फिर कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट आप यूज करेंगे और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेशन यूज करेंगे। तो प्यारे बच्चों यहाँ तक आप लोगों को सब अच्छे से समझ आ गया होगा कि हमें कैसे सेंटेंस की फॉर्मेशन करनी है, नेगेटिव की, अफर्मेटिव की। ये पहले दो एग्जाम्पल अफर्मेटिव के हैं, फिर दो नेगेटिव के हैं, फिर ये लास्ट वाले दो इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के एग्जाम्पल हैं। तो इसके बाद हम इसे आगे बढ़ने के लिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं और नेक्स्ट पेज में क्या है आपका, <clears throat> First of all an action that has just stopped और रिसेंटली स्टॉप्ड। अब इसके हम यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे कि कोई ऐसा काम जो अभी अभी रोका गया हो या हाल ही में रुका हो। I am tired because I have been running, ठीक है, I am tired because I have been running. Why is the grass wet, has it been raining? You don't understand because you have not been listening, ठीक है। तो यहाँ देखो has been, have been plus I N G, ये फॉर्म, फॉर्मेशन आपको यहाँ हर सेंटेंस में दिखाया गया है और आपको यही फॉर्मेशन जो है सीखनी है। तो इसके बाद इन एग्जाम्पल्स को लेते हुए आप नेक्स्ट पेज की ओर बढ़ेंगे और नेक्स्ट पेज में आप सेकंड यूज देखेंगे। इसका सेकंड यूज क्या होता है, an action continuing up to now. जब हम बोल रहे हैं तब भी वो एक्शन कंटिन्यू चल रहा है। तो यहाँ देखिए, this is often used for और सिंस। मैंने लास्ट वीडियो में आप बच्चों को बताया था कि फॉर का यूज पीरियड ऑफ टाइम के लिए करेंगे और सिंस का यूज पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करेंगे। We often use for और since with the present perfect tense. We use for to talk about a period of time, ठीक है, आ, जैसे पांच मिनट, two week, six years, but हमें यही नहीं पता कौन सी पांच मिनट कौन सी दो वीक की बात कर रहे हैं हम। अब नेक्स्ट है we use since to talk about a point in the past time. Past का कोई टाइम के लिए हम बात कर रहे हैं, फर्स्ट जनवरी, नाइन ओ क्लॉक, मंडे, तो यहाँ इन सब की बात हम कर रहे हैं और इन सब एक्शन को शो करने के लिए हमने किसका यूज किया है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का यूज किया है। तो अब देखिए एग्जाम्पल्स सिंस और फोर के। फर्स्ट एग्जाम्पल है I have been studying for three hours. वो तीन घंटे से पढ़ रहा है बट उसे ये नहीं पता ना कौन से तीन घंटे से, तो हमने किसका यूज किया, फोर का यूज किया। I have been watching TV since seven P M. हमें पता है घड़ी में सात कब बजे थे और सात बजे से वो टीवी देख रहा है, तो सिंस का यूज किया हमने। Tara has not been feeling well for two weeks. दो सप्ताह से वो सही महसूस नहीं कर रही है, तो फोर का यूज करते हैं। Tara has not been visiting us since March. March से हमारे पास नहीं आई है, तो मार्च मंथ का हमें पता है। अब नेक्स्ट में बात करते हैं he has been playing football for a long time. तो देखो for a long time, but time तो मेंशन है नहीं कितने बजे से कितने बजे तक, तो हमने किसका यूज किया, फोर का। He has been living in Bangkok since he left school. जब से उसने स्कूल छोड़ा था, वो तो डिफाइन है ना, डॉक्यूमेंट्स में मिलेगा कब स्कूल छोड़ा था, तो वहां हमने किसका यूज किया, सिंस का यूज किया। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को सिंस और फोर के यूजेस में कोई भी डाउट नहीं है, यहां तक आप लोगों को सब समझ आ गया होगा।
तो प्यारे बच्चों, इसके साथ मैं इस टेंस पार्ट को एंड अप करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सब इसे अच्छे से रिवाइज करेंगे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। चलो एंड अप करते हैं। Good bye, have a nice day all of you.